शिव शक्ति बायोटेक्नोलॉजीज लिमिटेड की ओर से सभी किसान भाइयों को हार्दिक शुभकामनाएं। फसलों के लिए फायदेमंद कवक यानी फंगस, हम सभी को इस बात का एक डर होता है कि फंगस एक हानिकारक सूक्ष्म प्राणी है, लेकिन हमारे पर्यावरण मिट्टी में कई प्रकार के फंगस हैं जो हमारी फसलों के लिए अच्छे हैं, जिनमें से एक अर्बस्कुलर मैकोराइजल फंगस वैम है। इसे ध्यान में रखते हुए शिव शक्ति बायोटेक्नोलॉजीज लिमिटेड ने नए तकनीकी अनुसंधान के आधार पर VAM DIAMOND D नाम का एक पेटेंट उत्पाद तैयार किया है। VAM DIAMOND डी में मैकोराइजल फंगस वैम पौधों के साथ मिलकर जड़ प्रणाली को विकसित करने में मदद करता है और पौधों को मिट्टी से पोषक तत्व अवशोषित करने में मदद करता है। ये मिट्टी में फास्फोरस, कैल्शियम, मैग्नीशियम और जिंक जैसे पोषक तत्वों को घोलकर पौधों के लिए उपलब्ध कराता है। पौधों में zinc, iron, boron, manganese, calcium, magnesium और सिलिकॉन की कमी होती है। ये जड़ प्रणाली विकसित करके पौधों की प्रतिरोधक क्षमता में वृद्धि करता है। VAM DIAMOND डी का उपयोग फसल को विभिन्न मृदा जनित कीटों एवं बीमारियों से बचाता है। पौधों के पर्यावरण और जैविक तनावों के प्रति सहनशील बनाता है। VAM DIAMOND डी के उपयोग से फसलों को पोषक तत्व मिलते हैं, जिससे फसल स्वस्थ और तेजी से बढ़ती है। इससे किसान को अधिक पैदावार प्राप्त होती है। मात्रा और उपयोग की विधि। मृदा प्रयोग 250 ग्राम प्रति दो एकड़ VAM DIAMOND डी का उपयोग अन्य उर्वरकों या रसायनों के संयोजन में किया जाता है। ड्रिप अनुप्रयोग। VAM DIAMOND डी पानी में घुलनशील जैविक उर्वरक ड्रिप विधि से 125 ग्राम प्रति एकड़ इस्तेमाल करना चाहिए। बीजोपचार 1 किलो सोयाबीन, मक्का, गेहूं, बाजरा आदि के बीज को 10 ग्राम VAM DIAMOND डी को 10 मिलीलीटर पानी के साथ मिलाकर बीज को उपचारित करना चाहिए। पर्णीय छिड़काव एवं ड्रेचिंग प्रयोग। पर्णीय छिड़काव के लिए VAM DIAMOND डी को 1 ग्राम प्रति लीटर पानी में मिलाकर फसल पर छिड़काव करना चाहिए।
ध्यान दें, VAM DIAMOND D में माइकोराइजा बीजाणु रासायनिक उर्वरकों और कीटनाशकों के हानिकारक प्रभावों से बचाने के लिए बायोपॉलीमर नाम के कैप्सूल के साथ प्रस्तुत किया जाता है। इसलिए VAM DIAMOND D का उपयोग सभी प्रकार के रासायनिक उर्वरकों और कीटनाशकों के संयोजन में भी किया जा सकता है। अनुशंसित फसलें VAM DIAMOND D का उपयोग सभी प्रकार की कृषि फसलों के लिए किया जा सकता है। इसका उपयोग विशेष रूप से कपास, मिर्च, अनाज, दलहन, तिलहन, सब्जियों और बागवानी फसलों में किया जा सकता है। मजबूत आधार, बेहतरीन पैदावार, किसान को राजा बनाने की शक्ति, हमारी शिव शक्ति।